दोस्तों, प्रधानमंत्री atal pension yojana जिसमें आप ऑनलाइन करते हैं तो आप लोगों को एक हज़ार से लेकर के पाँच हज़ार तक का पेंशन दिया जाता है, वो भी डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में। इस आवेदन में वही लोग आवेदन कर सकते हैं जिनका उम्र 18 साल से लेकर के 42 साल तक का हो। इस योजना की सबसे बड़ी खास बात यह है कि अगर आप लोग 1000 का पेंशन चाहिए प्रति माह तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, या फिर आपको 2000 का पेंशन चाहिए प्रति माह तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप लोग 5000 तक का पेंशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो atal pension yojana को ऑनलाइन किस तरह से अप्लाई करना है, साथ में डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगता है, आज की इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहें। साथ ही दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप लोग प्रोटियन चेंज इज ग्रोथ के इस ऑफिशियल पोर्टल पे आ जाना है। मैंने इस पोर्टल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, आप क्लिक करके इस पोर्टल पे विजिट कर सकते हैं। जब आप लोग पोर्टल पे आ जाते हैं तो ऊपर में यहाँ पे आप लोग को मिल रहा होगा ओपन योर एनपीएस अकाउंट, इस पर क्लिक कर लेना है। अब आप लोग के सामने नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट का जो है पेज खुल जाता है, तो स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। यहाँ पे आप लोग को atal pension yojana का एक आइकन मिल जाता होगा, इस पर क्लिक कर लेना है। अब देखेंगे कि आपके स्क्रीन में यहाँ पे एक पॉपअप आ जाता है, तो यहाँ पे जो आपको फर्स्ट में दिख रहा है ए पी वाई रजिस्ट्रेशन, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने जो है रजिस्ट्रेशन पेज खुल जाता है। यहाँ पे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन डालने का रहता है, यानी कि फिल करने का रहता है, तो सबको एक एक करके यहाँ पे भर लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों से पूछ रहा है वेदर इनकम टैक्स पेयर, यदि आप लोग इनकम टैक्स पे करते हैं तो यहाँ पे येस पे सेलेक्ट कर लेंगे, अदरवाइज यहाँ पे नो को ही सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट में यहाँ पे सेलेक्ट योर बैंक अकाउंट में आप जो भी बैंक अकाउंट का डिटेल्स देना चाहते हैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे हम यहाँ पे एक्सिस बैंक का देने वाले हैं तो हम यहाँ पे एक्सिस बैंक को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद नीचे जो है ब्रांच नेम को इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपने बैंक अकाउंट के टाइप को सेलेक्ट करेंगे कि आपका सेविंग है कि करेंट अकाउंट है, उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। साथ में यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर को इंटर कर लेंगे। उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर का आईएफएससी कोड क्या है उसको भर लेना है। एंड यहाँ पे नेक्स्ट में पूछ रहा है प्लीज सेलेक्ट ऑप्शन, आप लोग जो है केवाईसी किसके माध्यम से करने वाले हैं, ऑफलाइन या फिर आधार के माध्यम से या फिर वर्चुअल आईडी से। तो हम यहाँ पे आधार से केवाईसी करने वाले हैं, तो आधार वाले बॉक्स पे टिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम अपने आधार नंबर को इंटर कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे आप लोग अपने ईमेल आईडी को इंटर कर लेंगे, जो भी आप लोग का ईमेल आईडी होगा यहाँ पे भर लेना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट में पूछ रहा है पेंशन अमाउंट, आप लोग कितने अमाउंट के लिए यहाँ पे पेंशन करने वाले हैं। एक हज़ार लेने के लिए कर रहे हैं तो एक हज़ार को सिलेक्ट करेंगे, दो हज़ार भी मिल जाता है, तीन हज़ार भी मिल जाता है। यहाँ टोटल आपको जो है पाँच हज़ार पेंशन के लिए जो है आप लोग आवेदन कर सकते हैं। तो आपको जो भी अच्छा लगे उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कंट्रीब्यूट, आप लोग जो कंट्रीब्यूट करेंगे मंथली करेंगे ईयरली करेंगे, यहाँ पे भी आप लोग अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंसेंट दे देना है। कंसेंट दे देने के बाद यहाँ पे कैप्चा को फिल कर लेना है। यहाँ पे माइनस प्लस में रहेगा, यदि प्लस में रहेगा तो जोड़ करके यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब आपके आधार में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी यानी कि वन टाइम पासवर्ड सेंड किया गया होगा, उसको वहाँ से वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद फाइनल सबमिट कर देना है। अब आप लोगों का आवेदन हो जाता है। इसके बाद दोस्तों आपके एड्रेस में 10 से 15 दिन में एक कार्ड भेजा जाता है, जिसे अच्छी तरह से संभाल कर रखना है। अब atal pension yojana kya hai, इसके बेनिफिट्स क्या है, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। तो यहां पे आप लोग देख सकते हैं कि atal pension yojana भारत सरकार द्वारा 60 वर्ष की आयु के पश्चात 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 प्रति माह की न्यूनतम मासिक पेंशन गारंटी का विकल्प प्रदान करती है। नेक्स्ट में यहाँ पे देख सकते हैं कि atal pension yojana खाता खोलने के लिए अभिदाता को भारतीय नागरिक होना चाहिए, जिसकी उम्र जो है तय किया गया है 18 से 40 वर्ष के बीच होना चाहिए। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि atal pension yojana के तीन लाभ अभिदाता के 60 वर्ष की आयु प्राप्त करने पर। तो यहाँ पे फर्स्ट में देख सकते हैं कि अभिदाता को 1000 से 5000 की आजीवन न्यूनतम गारंटी पेंशन प्राप्त होगी। दूसरा है कि अभिदाता की मृत्यु हो जाने के बाद वही पेंशन राशि अभिदाता के पति या फिर पत्नी को प्राप्त होगी। नेक्स्ट में आप देख सकते हैं इसके बेनिफिट, पति पत्नी की मृत्यु के पश्चात नामित को 60 वर्ष की आयु तक संचित पेंशन राशि की वापसी। अब आप लोग जैसे ही नीचे आएंगे तो नीचे देखेंगे कि यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। यदि आप लोग 1000 पेंशन के लिए अप्लाई किए हैं, यदि आप लोग का उम्र 18 साल हो रहा है तो 42 वर्षों तक आप लोग को मंथली जो पे करना है वो 42 रुपये तक का ही करना है। यदि आप लोग 2000 पेंशन के लिए अप्लाई किए हैं और आप लोग का उम्र 18 साल हो रहा है तो 42 वर्ष तक जो है आप लोग को पे करना है चौरासी रुपये। तब आप लोग को जो है 60 साल के बाद 2000 का अमाउंट पेंशन मिलेगा। इसी प्रकार से आप लोग 3000 के लिए अप्लाई किया है, यानी कि 3000 पेंशन के लिए अप्लाई किए हैं और आप लोग का उम्र 18 साल हो रहा है तो 42 साल तक जो है आप लोग एक सौ छब्बीस रुपये पे करेंगे। नेक्स्ट में इसी प्रकार से आप लोग यदि 4000 के लिए अप्लाई किए हैं और आप लोग का उम्र 18 साल हो रहा है तो 42 साल तक जो है पे करना है वो एक सौ अड़सठ रुपये आप लोग को प्रति माह जमा करना है। नेक्स्ट में इसी प्रकार से यदि आप लोग 5000 पेंशन के लिए अप्लाई किए हैं और आप लोग का उम्र 18 साल हो रहा है तो आप लोग जो अनुदान करेंगे यानी कि अंशदान करेंगे 42 वर्षों के लिए करेंगे, जिसका अमाउंट आप यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हैं दो सौ दस रुपये प्रति माह जो है आप लोग को पे करना है। अगर आप लोग बयालीस वर्ष तक जमा कर देते हैं तो आप लोग को जो है साठ साल के बाद पाँच हज़ार तक का पेंशन दिया जाता है। तो इस तरह से जो है आप लोग atal pension yojana का ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। atal pension yojana के इस लिस्ट को यदि आप लोग देखना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल का लिंक दे दिया है, आप क्लिक करके वहां पे जा कर के देख सकते हैं। तो I hope आज की ये वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि atal pension yojana का ऑनलाइन किस तरह से किया जाता है। अब हम लोग मिलते हैं इसी तरह के न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।